Hello friends, welcome to our channel. Now this is the most awaited and the most important topic for MNS. Hardly इसमें से आपके दो क्वेश्चंस MNS exam में पूछा जाता है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। इसमें जो मैंने days and Themes है वन लाइनर फॉर्म में प्रोवाइड किए हैं, एंड प्लस जो days and Themes है वो आपके April 2020 से मई 2021 के ही इन्वॉल्व किए हैं, क्योंकि आपका जो एग्जाम है वो मई फर्स्ट वीक में होगा, तो इसलिए उसके बाद जितने भी मंथ्स है लाइक सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, वो आपको पिछले साल के करने हैं, 2021 के कोई ज़रूरत नहीं है करने की। वीडियो थोड़ा लेंदी हो सकता है, और वीडियो में जो मैंने आपको days and Themes प्रोवाइड किए हैं वो मैंने आपको Themes के बेसिस पे days days प्रोवाइड किए हैं। तो days तो इसके अलावा भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपको लर्न रहने चाहिए, जो इसमें इन्वॉल्व नहीं है इस वीडियो में, बट Themes जिनकी इंपॉर्टेंट है वही मैंने days इसमें इंक्लूड किए हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो प्रीवियस आस्क्ड क्वेश्चंस हैं MNS में 2020 और 21 के, तो टीबी डे और टूरिज्म डे ये 2021 MNS एग्जाम में पूछा गया था, 2020 में सॉरी, और ये दोनों जो क्वेश्चंस हैं वो 2019 के हैं। क्वेश्चन पूछा गया था वर्ल्ड हेल्थ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, seventh April, and world health day की थीम क्या थी, 2019 की पूछी गई थी। उसके बाद वर्ल्ड टीबी डे और वर्ल्ड एंटी टेररिज्म डे, तो ये क्वेश्चंस थे जो days and Themes के आपके एग्जाम में आए हैं। तो इसी लेवल के क्वेश्चंस आपको करने हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, और इंटरनेशनल से जो थीम Themes हैं वो बेसिकली पूछ ली जाती हैं। इसकी जो पीडीएफ है वो मैंने आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगी, प्लस आप भी अपने आप से खुद से लिखोगे तो लर्न रहेगी, इसलिए जो मैं बोलती जाऊँ कि ये इंपॉर्टेंट है इसे नोट डाउन कर लो, तो वो नोट डाउन कर लेना तभी, ताकि आपको याद भी रहे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। First one and the most important is World Health Day, seventh of April celebrated as World Health Day. इस बार की जो थीम है that is building a fairer and healthier world. 2020 की मैंने कुछ कुछ days की Themes इन्वॉल्व की हैं, बट आपको ध्यान नहीं देना, आपको 2021 की लर्न करनी है। तो आप कैसे लर्न कर सकते हो, क्योंकि कोरोना वायरस ने 2020 ईयर को बहुत पूरी तरह से ख़राब कर दिया था, सब जगह you know health effect हुई थी सबकी, तो इसलिए आप ऐसे लर्न कर सकते हो कि हमें हेल्थ को हेल्दियर वर्ल्ड बनाना है, उसको रिस्टोर करना है अपनी हेल्थ को, और बिल्डिंग अ फेयरर, क्योंकि कोरोना ने हमारे साथ बहुत अनफेयर किया है 2020 में, तो हमें फेयरर एंड हेल्दियर वर्ल्ड बनाना है 2021 में। तो ऐसे याद कर सकते हो 2021 की वर्ल्ड हेल्थ डे की theme. Okay, next is World Heritage Day. World Heritage Day celebrated on eighteenth of April. April में यही इंपॉर्टेंट है तो यही मैंने इन्वॉल्व किया है। April वर्ल्ड हेरिटेज डे आप ऐसे लर्न कर सकते हो कि आकर ठहरो और देखो हेरिटेज को, है ना, जो धरोहर है, हेरिटेज मतलब धरोहर, तो आप ऐसे लर्न कर सकते हो आकर ठहरो, तो आकर मतलब April, और ठहरना मतलब 18, तो 18 April is celebrated as world heritage day. 2020 की थीम है, इस बार की थीम मुझे नहीं मिली है तो इसलिए, और कुछ Themes अगर रह जाती है तो वो मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगी। इस बार की जो पिछली बार बार की बार की थीम है that is shared culture, shared heritage and shared responsibility, not so important. Health day की आप नोट डाउन कर लेना, building a fairer and healthier world. Next is earth day, very important, इसे भी नोट डाउन कर लेना, इंपॉर्टेंट है। सी पीडीएफ प्रोवाइड करना एक अलग बात होती है, बट खुद से आप लिख के याद करोगे ना तो वो ज़्यादा जल्दी याद रहेगा आपको। तो अर्थ डे की जो थीम है 22 April is celebrated as earth day. तो इस बार की थीम है रिस्टोर आवर अर्थ। तो इसे आप कैसे लर्न कर सकते हो, आप 2020 की जो थीम है उससे लिंक करके याद कर सकते हो 2021 की, कि क्लाइमेट का एक्शन हुआ, क्लाइमेट ने पॉजिटिव एक्शन किया या फिर क्लाइमेट के एक्शन जो बेकार एक्शन था उसकी वजह से हमें अर्थ को इस साल अब रिस्टोर करना पड़ेगा। तो आप ऐसे लर्न कर सकते हो क्लाइमेट एक्शन 2020 की, और इस, इस बार हम क्या करेंगे फिर अर्थ को रिस्टोर करेंगे, सो रिस्टोर आवर अर्थ। और आगे मैं आपको बताऊंगी फॉरेस्ट डे की जो थीम है रिस्टोरेशन, फॉरेस्ट रिस्टोरेशन, तो उसमें भी रिस्टोरेशन आ रहा है, तो ऐसे लर्न कर सकते हो कि अर्थ रिस्टोर करने के लिए हमें फॉरेस्ट को भी रिस्टोर करना पड़ेगा, क्योंकि अमेजोन में fire last year fire breakdown हुआ था अमेजोन में, तो ऐसे लर्न कर सकते हो कि forest restoration is forest day theme. Okay, 21 March, so important है earth day, restore our earth. Next is world malaria day. Malaria day की थीम है 2021 की, that is ready to beat malaria. But इसमें मेरे को कन्फ्यूजन है क्योंकि ये जो रेडी टू बीट मलेरिया है ये 2018 की भी थीम है, और गूगल पर सर्च करने पर 2021 की भी सेम दिखा रहा है रेडी टू बीट मलेरिया। 2020 की भी इंपॉर्टेंट है इसकी, तो zero malaria starts with me. Okay, zero malaria starts with me, क्योंकि अप्रैल से मैंने आपको बताया April 2020 से मई से पहले, मतलब मई से पहले जो April 2021 होगा वहां तक के आपको करंट अफेयर्स लर्न करने हैं, और days and Themes जो है वो करंट अफेयर ओरिएंटेड ही क्वेश्चंस आते हैं, तो इसलिए दोनों Themes इसकी इंपॉर्टेंट है। So zero malaria starts with me, तो आप कैसे लर्न कर सकते हो zero malaria starts with me, क्योंकि अब तक ईयर्स में जीरो नहीं आया था 2018 19, लेकिन 2020 में जीरो है ना, दो जीरो है, तो zero malaria starts with me. Next is world wild life day. Third of March is celebrated as world wild life day. अब याद कैसे करोगे कि 3 मार्च को world wild life day celebrate करते हैं? डब्ल्यू को उल्टा करोगे पहले तो एम हो जाएगा मार्च, और या फिर ऐसे भी लर्न कर सकते हो कि जो वाइल्ड एनिमल्स हैं, क्योंकि वो वाइल्ड है, वो वाइल्ड है तो उनका एक पैर टूट गया है, चार पैर होते हैं एनिमल्स के तो तीन रह गया, और तीन पैर से वो मार्च कर रहे हैं फॉरेस्ट में। जब भी you know the lion king आपने मूवी देखी हो तो उसमें बहुत सारे ऐसे बैल वगैरह ना तेज चलते हैं, तो आप ऐसे लिंक करके याद कर सकते हो। मुझे तो ऐसे याद हुआ था, तो जैसे मुझे याद हुआ वैसे ही मैं आपको बता रही हूँ। तो third of March is celebrated as world wild life day.
अब इस बार की जो थीम है that is forest and livelihoods, sustaining people and planet. तो फॉरेस्ट और जो लाइवलीहुड्स है उसको हमें मेंटेन करना है, प्लस पीपल्स को सस्टेन करना है एंड प्लैनेट को सस्टेन करना है। तो that is world wild life day third of March. और 2020 की थीम थी sustaining all life on earth. तो ऑल लाइफ में आप ऐसे लर्न कर सकते हो, 2020 की जो थीम है ऑल लाइफ से, कि जो वाइल्ड लाइफ है उसमें सारी लाइफ आ जाएंगी, डोमेस्टिक वाइल्ड लाइफ जितने भी एनिमल्स हैं, ह्यूमन बींग्स हैं और भी जो जीव जंतु हैं ऐसे ना, फ्लोरा फौना। तो sustaining all life on earth. So ये भी इंपॉर्टेंट है world wild life day. Next is international human day, इसे भी नोट करना इंपॉर्टेंट है। 8 March is celebrated as international women's day and national women's day celebrated on thirteen of February on the first governor of UP Sarojini Naidu, उनके बर्थडे पर। तो 13 फरवरी नेशनल वुमेन्स डे, क्योंकि वुमेन्स डे बहुत न्यूज़ में है तो नेशनल वुमेन्स डे में भी पूछ सकते हैं। सो इंटरनेशनल वुमेन्स डे इस बार की थीम है चूज टू चैलेंज, मतलब चैलेंजेस को हमें चूज करना है, हमें चैलेंजेस को फेस करना है। सो 2021 की थीम वेरी इंपॉर्टेंट। मार्च की आप मत याद करो, कोई ज़रूरत ज़रूरी नहीं है इसकी थीम याद करना, आपको 2021 की याद करनी है, क्योंकि मार्च जो है वो आपके एग्जाम के नियर बाय मंथ ही है। अप्रैल मई में आपके एग्जाम है तो मार्च, अ, 2021 की लर्न करनी है आपको, 2020 की लर्न नहीं करनी है, वो बहुत ज़्यादा पीछे चली जाएगी। Okay, choose to challenge. Next is world forest day. 21 March को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड फॉरेस्ट डे एंड 22 अप्रैल को मैंने बताया था अर्थ डे, ठीक है, रिस्टोर आवर अर्थ उसकी थीम, थीम थी। तो वर्ल्ड फॉरेस्ट डे 21 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं। इसकी इस बार की थीम है forest restoration a path to recover and wellbeing. Okay, forest जब रिस्टोर होगा तभी हमारा जो रिकवरी है वो अच्छा होगा और वेलबींग भी हमारा अच्छा होगा। तो फॉरेस्ट रिस्टोरेशन से पाथ टू रिकवरी। ओके, सो इसे भी नोट डाउन करने ला इम्पॉर्टेंट है। Next is world water day. World water day की थीम क्या है? अम, पिछली बार की थीम है वाटर एंड क्लाइमेट चेंज, तो ये आपको लर्न नहीं करनी है। वैल्यूइंग वाटर इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद करनी है। अब अर्थ डे की पिछली बार की थीम थी क्लाइमेट एक्शन, तो क्लाइमेट का एक्शन हुआ तो इस बार हमें क्लाइमेट के एक्शन जो नेगेटिव एक्शन था उससे हमें अर्थ को रिस्टोर करना है, तो अर्थ डे की इस बार की थीम हो जाएगी रिस्टोर अर्थ। ऐसे ही water and climate change, water पर क्लाइमेट का भी चेंज, क्लाइमेट चेंज का भी असर किस पे पड़ा है, वाटर का, तो इसलिए वाटर की बहुत ज़्यादा स्कार्सिटी बढ़ गई है, उसको, उसको मेंटेन करने के लिए, उसको बचाने के लिए वाटर को हमें वैल्यू करनी पड़ेगी, वाटर की वैल्यू समझनी पड़ेगी। तो आप ऐसे लर्न कर सकते हो, वैल्यूइंग वाटर इस बार की थीम हो जाएगी फिर, है ना।
Okay, next is world TB day. MNS exam में पूछा गया है इस बार, जो थीम है टीबी डे की वो पूछी गई थी 2020 में, तो इम्पॉर्टेंट है। सो, जो वर्ल्ड टीबी डे है 2020 की, दैट इज इट्स टाइम, और ये एमएनएस में पूछा गया है इसलिए मैं बता रही हूँ ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो सितंबर 11 सितंबर 2020 को हुआ था, तो ये क्वेश्चन तो बिल्कुल बनता था क्योंकि करंट ओरिएंटेड ही था। 2020 की मार्च की थीम पूछी गई थी। सो इट्स टाइम इस बार की थीम थी 2020 की। और 2021 की जो इस बार की इस ईयर की थीम है that is the clock is ticking. अब इसे कैसे लिंक करोगे? 2020 में तो हमें लगा टीबी को हमें हराना है तो हमारे पास टाइम है, इट्स टाइम हम बोल रहे थे, इट्स टाइम, ठीक है, आई इट्स टाइम। बट अभी हम क्या बोल रहे हैं, the clock is ticking. Clock जो है वो टिक कर रहा है, वार्निंग दे रही है क्लॉक कि अभी टाइम नहीं है। तो 2021 की जो थीम है that is the clock is ticking, तो इसमें भी टी आ रहा है तो टीबी डे की थीम हो जाएगी the clock is ticking. Next is world cancer day. ये बहुत सिंपल है, 2019 से 2021 तक की जो थीम है that is I am and I will, मैं हूँ और मैं रहूँगा। I am and I will, that is world cancer day theme. Fourth February celebrated as world cancer day, very important है ना। Days भी आप याद करते चलना, 24 मार्च टीबी डे एंड 22 March water day. Next is world wetland day, second of February celebrated as world wetland day. So 2021 की थीम है वेटलैंड्स एंड वाटर। तो जब हम इस बार जो थीम है वाटर डे की दैट इज वैल्यूइंग वाटर, जब हम वाटर को वैल्यू देंगे, वाटर की वैल्यू करेंगे, उसकी इंपॉर्टेंस समझेंगे, तभी तो वेटलैंड्स में वाटर की जो कमी है वो कम होगी, वाटर बढ़ेगा वेटलैंड्स में, वो ज़्यादा और अच्छे से वो हैबिटेट्स प्रोवाइड करेंगे दूसरे एनिमल्स को, दूसरे फ्लोरा एंड फौना को। तो ऐसे आप लर्न कर सकते हो। इस बार की तो जो थीम है वेटलैंड्स एंड वाटर है, वेटलैंड्स डे की थीम है ना, क्योंकि wetlands is related to water, जो दलदली क्षेत्र है उन्हें बोलते हैं वेटलैंड्स, जो रामसर कन्वेंशन होता है 1971 में। सो 2020 की जो थीम है लास्ट ईयर की that is wetlands and biodiversity. तो बायोडाइवर्सिटी हट गया, वाटर आ गया, ठीक है, क्योंकि वैल्यू वाटर करी करेंगे तो वेटलैंड्स के साथ वाटर भी आएगा। World radio day theme is not important, but फिर भी एक बार देख लो इस बार की जो थीम है रेडियो डे की, that is new world new radio, new world and new radio. New world क्यों कहा? क्योंकि 2020 में कोरोना पैंडेमिक था, तो इस बार सॉरी इस साल जो नया साल आया है, कोरोना से हट के एक नया साल आया है जिसमें कोरोना पैंडेमिक हम चाहते हैं कि ना हो, तो इसलिए new world and new radio.
Next next is national science day. National science day 28 फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है and national sports day 29 अगस्त। तो 29 अगस्त ऐसे लर्न कर सकते हो, दो नौ, तो दो नौ या फिर नौ दो ग्यारह होना, तो 92 डेट तो नहीं हो सकती, 29 हो सकती, तो नौ दो ग्यारह, नौ दो मतलब नौ दो ग्यारह मतलब भाग जाना, और भाग जाना स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो nine that is 29 August celebrated as what, sports day, national sports day. National science day 28 फरवरी। इस बार की जो थीम है that is future of S T I, बस इतना याद रखो, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है। 2020 की थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लग रही है वुमेन्स इन साइंस, तो इसलिए 2020 की इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नेक्स्ट इज जो ninth of January that is celebrated as N R I, that is non resident Indian day या फिर प्रवासी भारतीय दिवस। तो 2021 की सेम थीम है जो 2020 की थी, contributing to Atmanirbhar Bharat, self reliant India. Next is national youth day, important है। नेशनल यूथ डे इस बार की जो थीम है युवा उत्साह नए भारत का, है ना, तो युवा आ रहा है यूथ से, तो ऐसे आप इजीली लर्न कर सकते हो, इसमें कोई ट्रिक नहीं है। युवा that is youth, उत्साह नए भारत का। लास्ट ईयर क्योंकि हमें यूथ को फिट करना था, क्योंकि कोविड पैंडेमिक चल रहा था, तो इसलिए fit India, sorry fit fit youth and fit India. तो मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी लास्ट वीडियो में, पिछली बार जब हमने ये Themes कवर की थी days and Themes वाली वीडियो में, तो आप ऐसे लर्न कर सकते हो। उसमें मैंने आपको बताया था कि पहले यूथ फिट रहेगा तभी तो इंडिया फिट फिट रहेगा, क्योंकि यूथ से इंडिया है, इंडिया से यूथ नहीं है, है ना। तो fit youth then fit India. But इस बार की इंपॉर्टेंट है युवा। 12 अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं इंटरनेशनल यूथ डे, क्योंकि जो नेशनल यूथ डे है वो 12 जनवरी स्वामी विवेकानंद जी के बर्थडे को सेलिब्रेट करते हैं, बर्थडे बर्थडे को। और जो ट्वेल्थ अगस्त है that is international youth day. और इस बार की जो लास्ट ईयर की थीम है that is youth engagement for global action, क्योंकि ये अगस्त में आ गया ना, आपको सिर्फ अप्रैल तक के Themes and Days याद करने हैं, स्पेशली Days not Themes याद करनी है। Youth engagement for global action last year की थीम थी, क्योंकि इंटरनेशनल है तो ग्लोबल एक्शन, ग्लोबल एक्शन के लिए यूथ एंगेजमेंट होगा ना इंटरनेशनल की, इसलिए। Next fifteenth of January celebrated as Indian army day, and ये आपको याद रखना है सिर्फ कि इस बार का जो इंडियन आर्मी एडिशन है डे का, that is seventy third edition, third edition. Okay, next ये जो नया डे सेलिब्रेट हुआ है इस साल, ये Parakram Diwas twenty third of January celebrated as Parakram Diwas, that is on the birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose, और वो भी कौन सी, one twenty fifth birth anniversary, and this is this is decided by the government of India. So अब से तेईस जनवरी को देश मनाएगा पराक्रम दिवस, सो ट्वेंटी थर्ड जनवरी। ओके, Next is national girl child day and national international girl child day. So आप ऐसे लर्न कर सकते हो इन दोनों days को, जैसे नेशनल टीचर्स डे आता है फाइव सितंबर को और इंटरनेशनल टीचर्स डे आता है फाइव अक्टूबर को, फिफ्थ अक्टूबर को। तो अक्टूबर जो मंथ है वो बड़ा है सितंबर से, सितंबर पहले आता है फिर उसके बाद अक्टूबर आता है, है ना। तो इसलिए जो इंटरनेशनल है वो थोड़ा इंडिया से बड़ा है क्योंकि इंटरनेशनली सेलिब्रेट किया जाता है। तो इंटरनेशनल जो टीचर्स डे है वो दैट इज़ फाइव अक्टूबर। ऐसे ही इंटरनेशनल जो गर्ल चाइल्ड डे है that is eleven October and national girl child day पहले आता है चौबीस जनवरी को। हम्म, ऐसे आप लर्न कर सकते हो। बट आपको याद रखना है इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे दो हज़ार बीस की जो थीम है that is my voice our equal future. But women's day की मत भूल जाना, वुमेन्स डे की है choose to challenge, eighth of March. Okay, next is world AIDS day, important है, फर्स्ट ऑफ दिसंबर, इसे भी नोट डाउन कर लेना। थीम जो है that is ending the H I V AIDS epidemic. तो एड्स एंडिंग ऐसे याद करो, एड्स एंडिंग, एड्स को एंड करना है। टीबी डे की क्या है, टी से tickling, the clock is ticking, है ना। एंड मलेरिया डे दो हज़ार बीस की zero to beat malaria, sorry zero malaria starts with me. Next is tenth of December, world sorry human rights day, very very important क्योंकि ये एग्जाम्स में पूछा जाता है जनरली। तो दस दिसंबर that is human rights day. तो ऐसे लर्न कर लो, जो ह्यूमंस के राइट है वो टेन है, ten important human rights day, human rights है। तो human rights day celebrated on tenth of December और दो हज़ार बीस की थीम है recover better stand up for human rights. दो हज़ार बीस में हमें कोरोना से रिकवर होना है और ह्यूमंस के जो राइट्स हैं जो कोरोना की वजह से उनसे छीन लिए गए, लाइक उनकी जॉब, उनका खाना, तो ये ह्यूमन राइट्स हैं, उनको मिलना चाहिए, उनकी बेसिक नीड्स है, तो वो हमें रिकवर करना है। क्योंकि कोरोना आपके दो हज़ार उन्नीस के स्टार्टिंग में था और दो हज़ार बीस के लास्ट तक रहा था, है ना, इसलिए तो ऐसे लर्न कर सकते हो, recover better stand for human rights. Next is fifth October world teachers day and national teachers day fifth of September. तो नेशनल टीचर्स डे फिफ्थ सितंबर। जो वर्ल्ड टीचर्स डे है इसकी थीम इंपॉर्टेंट नहीं है, teachers leading in crisis, reimagining the future, not so important, but इतना याद रखना है world teachers day five October. Last में कुछ days जो मैंने अलग से मेंशन किए हैं जिनकी Themes इंपॉर्टेंट नहीं है, days days सिर्फ आपको याद रखने हैं। Tenth October world mental health day, very important, दस अक्टूबर को हम सेलिब्रेट करते हैं world mental health day and tenth of December is celebrated as human rights day.
सो इस बार की जो थीम है that is everyone everywhere, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है इतनी, इसे आप स्किप कर देना। Then 16 October celebrated as world food day, और इस बार की जो थीम है that is our action our future. तो फ्यूचर एंड फूड दोनों रिलेट करते हैं, तो ऐसे लर्न कर सकते हो future and food. Okay, so this is important, our action our our future by FAO, Food and Agriculture Organization, headquarter in Rome, Italy. 24 October celebrated as United Nations Day, very important. And Olympic Day twenty third of June, ये भी इम्पोर्टेंट है, है ना। सो Themes की इम्पोर्टेंट नहीं है इतनी, the future we want, the UN we need. Next is, ये इम्पोर्टेंट है, world tourism day. World tourism day celebrated on twenty seventh of September, और 2020 की जो थीम है that is tourism and rural development. तो टूरिज्म के साथ साथ हमें रूरल को डेवलप करना है, रूरल एरियाज में ज़्यादा फोकस करना है, तो टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। तो आप नेगेटिव सेंस भी देख सकते हो कि अब रूरल एरियाज जो अच्छे खासे बचे हैं, पॉल्यूशन फ्री हैं, जहाँ रे रेल या फिर रोड या फिर और बाकी चीज़ें नहीं हैं पॉल्यूशन वाली, लाइक मेट्रो वगैरह एंड डेवलपमेंट वाली चीज़ें नहीं हैं, तो वहाँ पर भी ये अपना टूरिज़्म के लिए रूरल को डेवलप करेंगे, रूरल एरियाज़ को डेवलप करेंगे, मतलब वहाँ पर भी बेकार हो जाएगा सब। जैसे सिटीज़ में होता है क्राउडेड एरिया, है ना, तो वैसे आप लर्न कर सकते हो world tourism day, tourism and rural development. Now विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं विश्व हिंदी दिवस, एंड जो नेशनल हिंदी दिवस है that is celebrated on 14 September. तो 14 सितंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल हिंदी दिवस। तो दोनों ही days जो है वो इम्पोर्टेंट है, दोनों days इंपॉर्टेंट है। जैसे गर्ल चाइल्ड डे 24 अक्टूबर है ना, 24 अक्टूबर इंटरनेशनल हो जाएगा क्योंकि अक्टूबर बाद में आता है, नॉट 24, 11 अक्टूबर है ना, तो 11 अक्टूबर हो जाएगा international girl child day. And जो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी है that is celebrated as national girl child day. ऐसे ही 5 September teachers day and international teachers day 5 October. Whereas tenth January विश्व हिंदी दिवस, वर्ल्ड टीचर्स डे, और 14 जो सितंबर है नेशनल हिंदी दिवस। तो इसमें आपको थोड़ा उल्टा करना पड़ेगा क्योंकि जनवरी पहले है लेकिन वो इंटरनेशनल है। Next is eighth of September international literacy day. इसकी थीम इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे तो, लर्न ही हो जाएगी, literacy and literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. तो एट सितंबर आपको याद रखनी है। Twenty ninth of July celebrated as international tigers day, और 2020 की जो थीम है that is our their survival is in our hands, मतलब उनकी सुरक्षा हमारे हाथ में है। सो टाइगर्स डे 29 जुलाई।
very important. Next is twenty six of July Kargil Vijay Diwas, operation Vijay जिसके नाम से जाना जाता है, कारगिल विजय दिवस। एंड इस बार की जो ट्वेंटी फर्स्ट एनिवर्सरी थी कारगिल विजय दिवस की, इसलिए इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। 2020 में कौन सी एनिवर्सरी है? 2020 की 21वीं एनिवर्सरी है, क्योंकि कारगिल जो है वो 1999 में हुआ था ना, तो इसलिए 2020 में क्या हो जाएगा, 21 एनिवर्सरी। तो ऐसे आप इजीली लर्न कर सकते हो, वैसे आप रटोगे तो लर्न नहीं हो जाएगी। नेक्स्ट इज, uh, जो 11 जुलाई है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, एक और एक मिलके पॉपुलेशन बढ़ाते हैं, आप ऐसे लर्न कर सकते हो। 11 जुलाई is celebrated as world population day. Okay, theme is not important, how to safeguard the health and rights of women and girls now. तो वैसे तो लर्न कर सकते हो आप कि पॉपुलेशन बढ़ रही है तो वुमेन्स एंड गर्ल्स की जो हेल्थ है और उनके राइट्स हैं उनको हमें प्रोटेक्ट करना है, सेफ गार्ड करना है। 23 जून मैंने बता दिया international Olympics day, and this is important, very important, ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा। सो 21 June is celebrated as international yoga day and world music day भी सेलिब्रेट करते हैं। और 2020 की जो थीम है ये 2020 की है कोविड के सिचुएशन में, तो इसलिए जो थीम है वो भी कोविड से रिलेटेड ही है, yoga at home and yoga with family, yoga घर पर और योगा परिवार के साथ। ओके, जैसे फिट यूथ फिट इंडिया, ये 2020 की इंटर नेशनल यूथ डे की थीम थी। Next is fifth of June, very important, इसे तो स्किप ही मत करना बिल्कुल भी। World environment day, ecosystem restoration. अभी हमने फॉरेस्ट रिस्टोरेशन पढ़ा, 21 मार्च फॉरेस्ट डे की थीम थी। देन रिस्टोर आवर अर्थ 2021 की अर्थ डे की थीम थी 22 अप्रैल। एंड जो 5 जून है that is world environment day, इस बार की थीम है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। तो वेरी इंपॉर्टेंट, ई से फॉर एनवायरमेंट एंड ई से for ecosystem. So environment day की थीम है ecosystem restoration. Okay, ecosystem restoration world environment day theme. Biodiversity last year की थीम थी। नेक्स्ट इज 14 जून world blood donor day, important है, आपसे इसकी Themes तो मे, मेरे ख्याल से नहीं पूछी जाएगी, बट डे पूछ लिया जाएगा। 14 जून is celebrated as world blood donor day, theme is save blood and save saves lives. 20 June world refugees day, every action count important है, every action count is important. World refugees day, जो रेफ्यूजीज हैं जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री माइग्रेट करते रहते हैं, क्योंकि उनकी ऐसा मानते हैं कि उनकी एक कंट्री नहीं है, किसी की कंट्री की कंट्रीशिप नहीं है उनके पास, तो वो ऐसे ही। तो 20 जून is celebrated as world refugees day, theme is every action counts.
Next is thirty first May anti tobacco day, very important, ये इंपॉर्टेंट है। और 24 मार्च को आपकी हो जाएगी टीबी, टीबी डे। तो 21 जो 31 मई that is thirty first of May celebrated as anti tobacco day. इस बार की थीम इंपॉर्टेंट है commit to quit, commit to quit. But TB में आप कंफ्यूज नहीं होगे क्योंकि टीबी में टिकलिंग आ रहा है और एंटी टबैको पहले ए आ रहा है ना, तो इसमें आपको टी से रिलेट नहीं करना है। जो एंटी टबैको डे है that is committing to quit. Protecting youth last year की थी। नेक्स्ट ये भी इंपॉर्टेंट है, international day for biological diversity. इस बार की थीम है we the we are the part of the solution, that is hashtag for nature. Last year की थीम थी our solution are in nature. तो कैसे याद रखोगे, our solution are in nature last year की थीम थी, but but then we realise 2021 में हमने ये रियलाइज़ किया कि नहीं, हमारा सोल्यूशन नेचर में नहीं है, बल्कि हम पार्ट हैं इस सोल्यूशन के, हम नेचर के लिए कुछ कर सकते हैं, है ना। तो our solution are in nature 2020 की हो गई और 2021 की जो थीम है that is we are the part of the solution for the nature. Twenty first May that is celebrated of national anti terrorism day, और ये क्वेश्चन आपके MNS 2020 में पूछा गया, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। Anti terrorism day celebrated on twenty first of May. तो अगर हम दो एक को तो बॉर्डर पे मार ही देते हैं, अगर आ, कोई ऐसे घुसपैठिया आते हैं, है ना, तो आप ऐसे लर्न कर सकते हो दो एक से May, may be. Now twelfth of May celebrated as international nurses day. So ऐसे लर्न कर सकते हो कि 21 मई और 12 मई तो दोनों अपोजिट है, एक तो ये 12 हो गया और एक 21, तो दो एक जो है हमारे बॉर्डर के आसपास एरिया में आ जाते हैं, है ना। तो ये तो हो गए टेररिस्ट, तो 21 मई celebrated as terrorism day, anti terrorism day, and 12 मई वही उनका अपोजिट जो है दैट इज नर्सेज, जो अपोजिट काम कर रहे हैं, वो मारने का काम कर रहे हैं, नर्सेज हमें बचाने का, प्रोटेक्ट करने का काम कर रही हैं by you know first aiding and other things. तो international nurse day celebrated on twelfth of May. इस बार की थीम है our vision for future health cares. हमारा जो विजन है, एम है, that is future health care के लिए।
Okay, now World Red Cross Day, this is very important. जो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे की थीम है that is hashtag keep clapping, 2020 की थीम है ये, 2020 की थीम है हैशटैग कीप क्लैपिंग। कोरोना के टाइम पर इसलिए क्योंकि उन्होंने जो रेड क्रॉस है उसने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में, और हर जगह क्योंकि एक कोरोना पैंडेमिक था तो रेड क्रॉस ने काफ़ी हेल्प की है लोगों की, तो ऐसे लर्न कर सकते हो उसको प्रमोट करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, अप्रिशिएट करने के लिए hashtag keep clapping. Eighth of May Red Cross Day भी सेलिब्रेट करते हैं ना, रेड क्रॉस डे ही तो है। इक्कीस, then third of May press freedom day, keep power in check, 2021 की थीम है and this is important, keep power in check. मतलब ऐसा नहीं है कि हमें जो फ्रीडम है वो प्रेस को पूरी तरह दे, दे देना है, उसकी जो पावर है वो रेगुलेट भी करनी है, चेक भी करनी है। सो 2020 की जो थीम है that is journalism without fear और फेवर, बट 2021 की इंपॉर्टेंट है keeping power in check. Next is first of May international labour day, theme is maintaining safety and security at the work place. तो लेबर्स को ये बताना है कि अपने वर्क प्लेस पर मेंटेन करें अपनी safety safeguards due to COVID nineteen. Now कुछ important days जैसे 25 जनवरी नेशनल टूरिज्म डे, क्योंकि जो इंटरनेशनल टूरिज्म डे है that is ten to twenty seventh of September, और इस बार की थीम क्या थी? Tourism and rural development. 30 January martyrs day या शहीद दिवस 20 जनवरी। And let me know in the comment box कि एक और जो अपना शहीद दिवस हम सेलिब्रेट करते हैं वो कब सेलिब्रेट करते हैं? मार्च में मैं थी आई थिंक सेलिब्रेट करते हैं। Fourth of December that is Indian Navy Day, seventh of December armed forces flag day, eleven December UNICEF day, उसके बाद 16 दिसंबर विजय दिवस जो गोवा आज़ाद हुआ था उसके लिए, और 8 अक्टूबर इंडियन एयरफोर्स डे। तो एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर हो गया। आर्मी डे जो है 15 जनवरी and 4 December navy day. Okay, armed forces जो फ्लैग डे है that is seventh of December. तो सेवेंथ ऑफ दिसंबर ऐसे याद कर सकते हो, ये जो सेवन है वो हम ऐसे लिखते हैं तो फ्लैग की तरह है, है ना, फ्लैग की तरह, तो seven December. And 10 December human rights day. और कुछ important days हैं जैसे आपका जो थर्ड ऑफ अक्टूबर है that is celebrated as world nature's day. तो नेचर्स डे पूछ लिया जाएगा कब सेलिब्रेट करते हैं, तो nature day is celebrated on third of October. And first of July doctors day, doctors day क्योंकि 12 मई होगा आपका नर्स डे, इसलिए ये भी इम्पोर्टेंट है। 16 सितंबर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, 16 सितंबर ओजोन डे।
Ozone day celebrated on 16 सितंबर, अक्टूबर लिखा है, 16 सितंबर। Okay, so that's all for today. Hope you like this video. Video थोड़ी लेंदी है बट स्टिल आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो days हैं इसमें जो मैंने आपको बताया वो सारे नोट डाउन कर लेना। पीडीएफ आपको एमएनएस के जो Telegram चैनल है उस पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। Search MNS prep on Telegram channel, there you got the PDF tomorrow और day after tomorrow. Okay, so thank you and hope you all enjoyed the Holi very well. अब होली से ध्यान हटा के आपने एक दिन अच्छे से होली एंजॉय कर ली, अब दोबारा वही डेडिकेशन एंड फोकस के साथ अपना पढ़ना है, दोबारा ट्रैक पर आना है जैसे आप पहले पढ़ रहे थे फुल डेडिकेशन के साथ। और अगली बार आई विश कि आपकी जो होली है वो आपके ड्रीम कॉलेजेस में सेलिब्रेट हो। Okay, so thank you.